लॉकडाउन चार में सहनाइयां गूंज सकेगी, पर उज्जैन नगर निगम सीमा क्षेत्र के बाहर। दरअसल उज्जैन नगर निगम सीमा क्षेत्र में विवाह आयोजन पर प्रतिबंध रहेगा। नगर निगम सीमा के बाहर चिन्हित किए गए होटल गार्डन में वैवाहिक कार्यक्रम हेतु एडीएम अनुमति दे सकेंगे। कलेक्टर आशीष सिंह ने आदेश जारी कर भारत सरकार गृह मंत्रालय के परिपत्र में जारी रिवाइज्ड गाइडलाइन के अनुसार उज्जैन नगर निगम सीमा क्षेत्र में लॉकडाउन की अवधि 31 मई तक बढ़ा दी है। हालाँकि इसके साथ ही उज्जैन शहर के कंटेनमेंट क्षेत्र को छोड़कर अन्य क्षेत्रों में शर्तों के अधीन कुछ गतिविधियाँ प्रारंभ करने के आदेश जारी किए हैं। आदेश के अनुसार कंटेनमेंट को छोड़कर किराना, ग्रोसरी, नमकीन, दूध, पशु आहार, पेट्स फ़ूड, होलसेल दुकानों को सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक होम डिलीवरी चालू रहेगी। इसी तरह सब्जी पैकेट्स की नगर निगम द्वारा होम डिलीवरी के माध्यम से होम डिलीवरी होगी। इलेक्ट्रिकल्स और इलेक्ट्रॉनिक सहित रसोई गैस की होम डिलीवरी होगी। वहीं आटा चक्की 11 बजे से शाम 6 बजे तक खुली रहेगी। खाद, बीज, कीटनाशक दुकानें भी 11 बजे से शाम 6 बजे तक खुली रहेगी। कलेक्टर द्वारा जारी किए गए आदेश के अनुसार उज्जैन नगर निगम सीमा क्षेत्र के अंतर्गत निवास करने वाले व्यक्तियों को बिना अनुमति के अनावश्यक निकलना प्रतिबंधित रहेगा। शाम सात बजे से प्रातः सात बजे तक शहर में टोटल लॉकडाउन रहेगा। उज्जैन नगर निगम क्षेत्र अंतर्गत कृषि उपज मंडी भी बंद रहेगी। कोरोना संक्रमण के इस दौर में उज्जैन के रेड जोन में होने की वजह से भले ही जिले भर में शराब विक्रय पर पाबंदी हो, पर फिर भी शराब का अवैध कारोबार हो रहा है। मंगलवार को राघवी थाना पुलिस ने आगर रोड पर तराना फंटे पर चेकिंग के दौरान इंडिका कार से बड़ी मात्रा में देसी व अंग्रेजी शराब बरामद की है। बरामद की गई शराब की मात्रा बावन दशमलव सैंतालीस बल्क लीटर पाई गई। थाना प्रभारी आरसी कोहली के मुताबिक अवैध शराब के विक्रय और परिवहन में आरोपी नौसाद अली, पिता उस्मान अली, सांदीपनी नगर उज्जैन व अजय पिता मनोहर लाल प्रजापति गायत्री नगर को गिरफ्तार किया गया है। कोरोना संक्रमण के काल में ड्यूटी दे रहे एक पुलिस जवान की मंगलवार को हुई मौत से सनसनी फैल गई। दरअसल मंगलवार को मुनीनगर स्थित पुलिस क्वार्टर के बाथरूम में उसकी लाश मिली। सूचना मिलते ही पुलिस अधिकारी मौके पर पहुँचे और जाँच शुरू की। मृतक आरक्षक का नाम अनिल मालवीय था। वह फ्रीगंज क्षेत्र में ड्यूटी दे रहा था। सुबह करीब 11 बजे जब टिफिन सेंटर से गया युवक उसे टिफिन देने पहुँचा तो काफी देर तक दरवाजा खटखटाने के बाद भी जब दरवाजा नहीं खुला तो उसने पड़ोसियों को सूचना दी। इस पर कुछ लोगों ने खिड़की से झांक कर देखा तो आरक्षक का शव बाथरूम के पास पड़ा मिला। इस पर तुरंत पुलिस को सूचना दी गई। एडिशनल एसपी रुपेश द्विवेदी व एफएसएल की टीम मौके पर पहुँची, जहाँ से वीडियो एवं फोटोग्राफी करवाकर जाँच की जा रही है।
मध्य प्रदेश विधानसभा से ठीक पहले कांग्रेस छोड़कर भाजपा का जनेऊ धारण करने वाले उज्जैन से पूर्व कांग्रेसी सांसद प्रेमचंद गुड्डू का भाजपा से पूरी तरह मोहभंग हो गया है। वे भाजपा में रहते हुए भाजपा के खिलाफ ही बयानबाजी करने से बाज नहीं आ रहे हैं। इस बार उन्होंने अपने बाईस विधायकों के साथ कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल होकर कमलनाथ सरकार को अपदस्थ करने वाले ज्योतिरादित्य सिंधिया सहित पूरे सिंधिया खानदान पर हमला बोला है और उन्हें धोखेबाज और गद्दार करार दिया है।
ये जो है हमेशा से ये षड्यंत्रकारी लोग रहे हैं। इस देश के साथ गद्दारी की सिंधिया परिवार ने, इस देश के फ्रीडम फाइटरों को, महारानी लक्ष्मीबाई को अपने किले में बुलवा के अंग्रेजों से मरवा दिया और राजमाता ने भी धोखा दिया, सरकार गिराई थी। इनके पिताजी माधवराव सिंधिया, उनने भी कांग्रेस को धोखा दिया था और कांग्रेस से हटके चुनाव लड़े थे।
गौर करने की बात यह है कि पूर्व सांसद प्रेमचंद गुड्डू अभी भाजपा में है, पर उन्होंने आगामी विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस के टिकट पर सांवेर से चुनाव लड़ने के मंसूबे जाहिर कर दिए हैं। हालाँकि भाजपा में रहते हुए भाजपा के खिलाफ प्रेमचंद गुड्डू की इस बयानबाजी को लेकर भाजपा ने गंभीरता से लिया है। इंदौर भाजपा के जिलाध्यक्ष राजेश सोनकर ने गुड्डू की इस अनुशासनहीनता के खिलाफ कार्रवाई की बात कही है।
आज मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी द्वारा श्री प्रेमचंद गुड्डू को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया। वे निरंतर सोशल मीडिया के माध्यम से, प्रिंट मीडिया के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं एवं संगठन के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं। वे अगले सात दिन में माननीय प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा जी के समक्ष उपस्थित होकर उचित जवाब प्रस्तुत करें, अन्यथा उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी।
कलेक्टर आशीष सिंह और एसपी मनोज सिंह ने जमीनी स्तर पर कार्य करने वाले अधिकारी कर्मचारियों की प्रशंसा की और लगातार इसी प्रकार से एकजुट होकर प्रतिबद्धता के साथ कार्य करने हेतु निर्देशित किया। उन्होंने कहा कि पुलिस एवं प्रशासन लॉकडाउन एवं सोशल डिस्टेंसिंग का पूर्णतः पालन करवाना सुनिश्चित करे। साथ ही ईद का त्योहार घर पर मनाने के लिए निर्णय का भी पूर्णतः पालन सुनिश्चित करें। एसपी मनोज सिंह ने सीएसपी को अपने अनुभाग के एसडीएम के साथ भ्रमण कर लॉकडाउन का पालन कराने के लिए निर्देशित किया और संक्रमित क्षेत्र में तैनात पुलिस एवं नगर रक्षा समिति के सदस्यों की समस्या का निराकरण करने को भी कहा। केंद्रीय जेल भैरवगढ़ में सलाखों के पीछे सजा काट रहे कैदी भी कोरोना संक्रमण की इस महामारी में अपना योगदान दे रहे हैं और कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज में जुटे डॉक्टर्स और नर्सिंग स्टाफ के लिए पीपीई किट बना रहे हैं। जेल अधीक्षक अलका सोनकर के मुताबिक जेल में रोजाना 200 पीपीई किट व मास्क बनाए जा रहे हैं। दरअसल आरडी गार्डी मेडिकल कॉलेज जेल प्रबंधन को रॉ मटेरियल देता है, जिससे जेल के कैदी सिलाई करके पीपीई किट और मास्क बनाते हैं।
लॉकडाउन में घर के बाहर खेल रही बच्चियों के साथ सामने रहने वाली आंगनवाड़ी कार्यकर्ता महिला द्वारा अभद्रता करना और धमकाना महंगा पड़ गया है। बच्चियों की शिकायत पर पुलिस ने आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के खिलाफ प्रकरण दर्ज कर लिया है। घटना उज्जैन के वर्धमान नगर बाफना पार्क कॉलोनी की है। यह पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। इसके बाद दोनों बच्चियों ने पुलिस को सूचना दी और सीसीटीवी वीडियो उपलब्ध करवाए। थाना चिमनगंज पुलिस ने मामले में तीन लोगों के खिलाफ प्रकरण दर्ज कर लिया है। कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए लागू किए गए लॉकडाउन चार को सफल बनाने के लिए एसपी और कलेक्टर सहित आईजी और संभागायुक्त द्वारा सतत मॉनिटरिंग की जा रही है और लॉकडाउन की हकीकत जानने के लिए औचक निरीक्षण कर रहे हैं। साथ ही लॉकडाउन में ड्यूटी दे रहे अधिकारियों को निर्देशित भी कर रहे हैं। इसी कड़ी में अधिकारियों ने संयुक्त रूप से बेगमबाग, केडीगेट, जानसापुरा और निकास चौराहा कंटेनमेंट का औचक निरीक्षण किया और लॉकडाउन की हकीकत जानी। Additional SP city Rupesh Dwivedi द्वारा लॉकडाउन का प्रभावी रूप से पालन कराने के लिए शहर की सीमाओं पर लगातार चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में उनके द्वारा Maksi road, Pandiyakhedi, Shri synthetic, Lalpur, Sodang check point का निरीक्षण किया गया। इसके बाद जवासिया, नागझिरी, मताना चेकिंग पॉइंट भी जाकर लॉकडाउन की स्थिति को चेक किया गया। साथ ही बाहर से आ रहे लोगों के अनुमति पास चेक किए गए। इस दौरान उन्होंने सड़क पर ही शहर के थाना प्रभारियों और सीएसपी के साथ स्टैंड अप मीटिंग की और लॉकडाउन का सख्ती से पालन कराने के निर्देश दिए। कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए नगर निगम द्वारा लगातार गली मोहल्लों और चौराहे पर जाकर सैनिटाइजेशन किया जा रहा है। सोमवार को इसी कड़ी में मालीपुरा कंटेनमेंट एरिया में सैनिटाइजेशन किया गया। इंदौर के रावजी बाजार थाना क्षेत्र में मंगलवार को लॉकडाउन के दौरान फिर से बवाल मच गया। दरअसल यहां लॉकडाउन के उल्लंघन के मामले में एक व्यक्ति को गिरफ्तार किए जाने पर वर्ग विशेष के लोग इकट्ठा हो गए और लॉकडाउन की धज्जियां उड़ा दी। ऐसे में जब पुलिस ने उनके साथ सख्ती की तो लोगों ने पुलिस पर पथराव कर दिया। हालांकि बाद में पुलिस ने बल प्रयोग करते हुए लॉकडाउन का उल्लंघन कर रहे लोगों को खदेड़ दिया।
दिया दिया जल्दी आ दिया जल्दी आ जल्दी आ। देख कैसा मार रही है देख। देख जल्दी आ।
ठीक है ठीक है।
Oh no.
और पत्थर दियो।